क्या आपका वेट लॉस जल्दी से हो रहा है या वेट गेन हो रहा है, आपको जो है ब्लड प्रेशर आपका बढ़ रहा है, आपको चिड़चिड़ापन हो रहा है, डिप्रेशन हो रहा है, या फिर आपको सुस्ती आ रही है, नींद बहुत आ रही है, या आपका फेस सूजा हुआ है, कुछ ऐसे लक्षण हैं जो थायराइड के डिसफंक्शंस को रिलेट करते हैं। तो इस वीडियो में कुछ हम ऐसे symptoms साइंस के बारे में बताएंगे जो थायराइड के डिसफंक्शन से रिलेटेड होते हैं, जिन्हें हमें पता नहीं होता है कि ये थायराइड को के डिसफंक्शन को बता रहे हैं। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, मेरे साथ बने रहिए और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, जिससे कि आपको हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ के बारे में पता चल सके और आप जल्दी से उसके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो आप उससे अपडेटेड रहें। नमस्कार, मैं डॉक्टर हिमानी पांडे स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल HIMAN AYURVEDA में। thyroidgland हमारा नेक में एक सिचुएटेड होता है, बटरफ्लाई शेप का एक ग्लैंड होता है। इसके डिसफंक्शन की वजह से कभी ये ओवर एक्टिव हो जाता है तो इसको हम हाइपरथायरॉयडिज्म कहते हैं, और जब ये अंडर एक्टिव होता है तो हम इसको हाइपरथायरॉयडिज्म कहते हैं। हाइपोथायरॉयडिज्म में हार्मोन का सिक्रेशन कम होता है और हाइपरथायरॉयडिज्म में उसका सिक्रेशन ज़्यादा होता है। तो जो थायराइड हार्मोन होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारी बॉडी एक्टिविटीज़ के लिए। ये हमारी जो मेटाबॉलिक प्रोसेस है उसको कंट्रोल करता है, एनर्जी लेवल को बैलेंस करता है। ऐसे बहुत सारे हार्मोन जो बॉडी एक्टिविटीज़ हमारे होती हैं उनको रेगुलेट करने में मदद करता है। तो इनके डिसफंक्शन की वजह से, मतलब अगर ये ज़्यादा ओवर एक्टिव हो गया और फिर या फिर कम एक्टिव हुआ तो उसकी वजह से हमारे बॉडी में कुछ symptoms देखने को मिलते हैं। तो आज कुछ ऐसे ही हम साइन और symptoms के बारे में बात करेंगे जो साइंटिफिकली हम देखेंगे कि ये क्यों हो रहे हैं हमारी बॉडी में और ये हाइपो या हाइपरथायरॉयडिज्म के कारण हो रहे हैं। तो सबसे पहला होता है वेट। अगर आप देखें जो हाइपोथायरॉयडिज्म है उसमें जो पेशेंट है अगर उसका वेट जो है बढ़ता जा रहा है, वो खाना कम खा रहा है बट उसका वेट बढ़ता जा रहा है, वो हाइपोथायरॉयडिज्म होता है। क्योंकि क्या होता है कि हम जैसे मैंने बताया कि जो thyroidgland है वो मेटाबॉलिक प्रोसेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, उसको कंट्रोल करती है। बट जो अगर हाइपोथायरॉयडिज्म होगा, थायराइड कम सिक्रीट होगा थायराइड हार्मोन, तो जो हमारा बेसल मेटाबॉलिक रेट है, बेसल मेटाबॉलिक जिसको हम बी एम आर भी कहते हैं, वो वह रेट होता है कि जब हम रेस्ट में होते हैं, जब कोई प्राणी रेस्ट में होता है तो कितनी कैलोरीज किस रेट से वो बर्न कर रहा है। तो हाइपोथायरॉयडिज्म के केस में वो बी एम आर कम हो जाता है। बी एम आर कम हो जाता है मतलब वो कैलोरीज को कम बर्न कर रहा है। तो कैलोरीज कम बर्न हो रही है, इसका मतलब जो हम खाना खा रहे हैं वो ठीक से यूज़ नहीं हो रहा है, वो बर्न नहीं हो रहा है, तो जो हम खाना खा रहे हैं वो हमारी बॉडी में फैट के रूप में डिपॉजिट हो रहा है। तो हम इसमें भूख कम लगती है क्योंकि कैलोरीज कम बर्न हो रही हैं, भूख कम लग रही है और फैट वो डिपॉजिट हो रहा है बॉडी में, तो भूख कम लगती है और फैट बॉडी में डिपॉजिट होता है, तो वो वेट गेन के symptoms उसमें देखने को मिलते हैं। उसी के अपोजिट जो हाइपो हाइपरथायरॉयडिज्म है उसमें क्या होता है कि हम खाना खूब खाते हैं, भूख हमें ज़्यादा लगती है, बट हमारा वेट कम होता जाता है। हाइपर में वेट कम होता है और हाइपो में वेट बढ़ता है। उसी तरह से जो हाइपोथायरॉयडिज्म होता है उसमें आपको ठंड ज़्यादा लगती है। क्यों? जैसे मैंने अभी बताया कि हमारी जो मेटाबॉलिक प्रोसेस है हाइपोथायरॉयडिज्म में कम हो जाती है। हाइपोथायरॉयडिज्म में मेटाबॉलिक प्रोसेस कम होगी तो कैलोरीज भी कम बर्न होंगी। अब आप एक चीज़ समझिए कि अगर हम कोई चीज़ को जलाते हैं, अगर वो अच्छी तरह से बर्न होगी तो क्या होगा, हीट अच्छी तरह से जनरेट होगी। बट हाइपोथायरॉयडिज्म में मेटाबॉलिक जो प्रोसेस होती है वो कम हो जाती है, कैलोरीज कम बर्न होंगी, हीट कम जनरेट होगी, कम आएगी, तो क्या होगा, उसकी बॉडी में हीट कम होगी तो उसको ठंडा ज़्यादा लगेगा। तो जो हाइपोथायरॉयडिज्म के पेशेंट होते हैं उनको ठंडा ज़्यादा लगता है। उसी के अपोजिट जो हाइपरथायरॉयडिज्म के पेशेंट होते हैं, जिनका थायराइड बढ़ा हुआ रहता है, जिसका जो थायराइड हार्मोन ओवर एक्टिव रहता है, तो उनको गर्मी ज़्यादा लगती है, पसीना ज़्यादा होती है आता है, क्योंकि उनकी कैलोरीज बर्न हो रही हैं, हीट ज़्यादा जनरेट हो रही है, तो उनको पसीना और गर्मी ज़्यादा लगती है। उसी तरह से जो हमारा जो थायराइड हार्मोन होता है वो हमारे ब्रेन को कुछ ऐसे हार्मोन्स सप्लाई करता है कि जिससे ब्रेन अपना फंक्शन करता है। बट हाइपोथायरॉयडिज्म के केस में जब हार्मोन का सिक्रीशन कम होता है तो क्या होता है कि वो अच्छी तरह से हार्मोन ब्रेन को नहीं पहुंच पाते हैं, ब्रेन उतना अच्छी तरह से काम नहीं कर पाता है, तो क्या हो जाता है, मेंटल फॉगीनेस हो जाती है। उसमें क्या होता है कि आप किसी चीज़ को कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे, आप जो है अच्छी तरह से फोकस नहीं कर पाएंगे, आपको चीज़ें याद करने में दिक्कत आएगी, आप ठीक से सोच नहीं पाएंगे। तो ये कुछ ऐसे symptoms होते हैं जो मेंटल फॉगीनेस के कारण होते हैं, ये हाइपोथायरॉयडिज्म में होता है जिसमें कम होता है। उसी तरह से इसमें क्या होगा कि पेशेंट डिप्रेस्ड रहेगा, उसको डिप्रेशन का मूड हो जाएगा, मानसिक उदासी आएगी, हर समय जो है वो अवसाद में जाएगा, मतलब अपने को बहुत ही ऐसा सोचेगा कि मैं डिप्रेस में कुछ नहीं कर सकता हूँ, मेरा कुछ नहीं, मतलब जो डिप्रेशन की सिचुएशन होती है वो हाइपोथायरॉयडिज्म में देखने को मिलती है। उसी तरह से हाइपरथायरॉयडिज्म में जो होते हैं रिफ्लेक्सेस बढ़ जाते हैं, ट्रेमर्स की सिचुएशन होती है, ओवर एक्टिव वो रहता है।
अब हम ये देखेंगे कि इसका बी पी पे क्या इफेक्ट होता है। अब देखिए, जैसे हाइपरथायराइडिज्म है जिसमें जो थायराइड हार्मोन है वो ज़्यादा ओवर एक्टिव रहते हैं, तो क्या होता है कि बी पी बढ़ जाता है उसमें, क्योंकि अनट्रीटेड जो हाइपरथायराइडिज्म होता है उसमें जो हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं वो लेस फ्लेक्सिबल होती हैं, मतलब उसमें लचीलापन ख़त्म हो जाता है, कम हो जाता है। तो उसकी वजह से जो हमारा जो ब्लड का सप्लाई है पूरी बॉडी में वो डिस्टर्ब हो जाता है, हार्ट के ऊपर ज़्यादा लोड पड़ता है। तो उसमें क्या होता है कि जो हाइपरथायराइडिज्म होता है जिसमें कि थायराइड हार्मोन ओवर एक्टिव होता है, तो उसमें ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ दिखता है, पेशेंट की हार्ट बीट बढ़ी होती है, उसका जो है हार्ट रेट बढ़ा होता है। तो ये कंडीशन हमें हाइपर में देखने को मिलते हैं। उसी तरह से हम हाइपो में देखें कि जिस समय हाइपोथायरॉयडिज्म का केस होता है उसमें उसकी जो हार्ट रेट होती है वो कम हो जाती है, जो हार्ट बीट होती है वो भी कम हो जाती है। तो ये कुछ जो ब्लड वेसल्स हैं के जो थायराइड के जो हार्मोन है उसका जो ब्लड वेसल्स पे इफेक्ट है वो ये है कि बी पी बढ़ता है हाइपर में और हाइपो में कम हो जाता है, मतलब जो हार्ट रेट है, जो हार्ट बीट है वो कम हो जाती है। उसी तरह से आप हाइपो में देखेंगे कि जो मरीज है वो सुस्त रहता है, उसको नींद बहुत आता है, आलस से बहुत आता है, कि वो हर समय थकान महसूस करता है। क्यों? क्योंकि जो थायराइड हार्मोन होता है वो हमारे एनर्जी लेवल को भी बैलेंस करके रखता है। तो हाइपो में थायराइड में जो हार्मोन है वो अच्छी तरह से सिक्रीट नहीं होंगे तो हमारा जो एनर्जी लेवल है वो भी कम हो जाएगा। उसी तरह से हाइपर में वो एक्टिव रहता है, एक्टिवनेस उसमें दिखाई देती है। फिर हम ये देखेंगे कि जो हाइपो का पेशेंट होता है, हाइपोथायरॉयडिज्म का पेशेंट होता है, उसके मुंह में सूजन आई रहती है। क्यों? क्योंकि क्या होता है, और ज़्यादातर जो सब जब वो सुबह उठता है सो के, तब उस समय उसके मुंह में सूजन ज़्यादा देखने को मिलती है। क्योंकि क्या क्या होता है कि जो हमारे जो एक्स्ट्रा फ्लूइड होता है वो हमारी आंखों में, हमारे लिप्स में, फेस में जाके एक्यूमुलेट हो जाता है, तो उसकी वजह से वहाँ पे स्वेलिंग देखने को मिलती है। अब ये जो है, जैसे कि अब स्वेलिंग आपकी आइज़ में अगर ज़्यादा प्रोमिनेंट हो रही है तो क्या होता है कि पेशेंट को फोकस करने में, देखने में उसको दिक्कत आती है, उसको कुछ धुंधला धुंधला सा भी दिखाई देता है। और क्या होता है कि कभी कभी इतना प्रेशर हो जाता है कि उसको एक चीज़ दो दो दिखाई देती हैं, तो ये हाइपोथायरॉयडिज्म में दिखता है। उसी तरह से हाइपरथायरॉयडिज्म में क्या होता है कि एक कंडीशन आती है जिसमें आंखों की पुतलियाँ ऐसा लगता है जैसे बाहर को प्रोट्रूड हो रखी है। इसको हम मेडिकल टर्म में प्रोप्टोसिस भी बोलते हैं और एक्सोप्थाल्मस भी बोलते हैं। एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर भी इसका नाम दिया जाता है। क्योंकि क्या होता है, ये ज़्यादातर जो ग्रेव डिजीज़ होती हैं उसमें देखा जाता है। ग्रेव डिजीज़ क्या होती है, एक ऑटो इम्यून डिजीज़ होती है, ये हाइपरथायरॉयडिज्म को कॉज करती है। उसकी वजह से क्या होता है कि जो आंखों के आसपास के जो जो टिश्यू हैं, मसल्स हैं, वो स्वेल कर जाते हैं, वो इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं, तो उनके ऊपर प्रेशर पड़ता है, तो पुतलियाँ जो हैं आगे को आई रहती हैं। वो एक भी हो सकती हैं, दोनों भी हो सकती हैं। तो ये हाइपर का सिचुएशन है, दोनों में ही स्वेलिंग आपको दिखेगी, बट कंडीशन अलग अलग होती है, हाइपर में भी और हाइपो में भी। उसी तरह से हेयर लॉस की एक बहुत बड़ी कंप्लेन आती है कि ये आपको जो अनट्रीटेड थायराइड होता है उसमें देखने को मिलता है। ज़्यादातर जो हाइपोथायरॉयडिज्म है उसमें भी हेयर लॉस ज़्यादा देखने को मिलता है। उसमें आप देखेंगे कि हेयर लॉस के साथ साथ आपके जो बाल हैं वो ड्राई होंगे, कर्ली होंगे, और जो हाइपर है उसमें भी हेयर लॉस रहता है, बट उसमें थिनिंग रहती है, फाइन हो जाते हैं, थोड़े से पतले रहते हैं। तो हेयर लॉस की कंडीशन दोनों में देखने को मिलती है। उसी तरह से जो हाइपर जो हाइपोथायरॉयडिज्म है जिसमें अंडर एक्टिव thyroidgland होता है, उसमें क्या होता है कि पेशेंट को कभी कभी जॉइंट और मसल पेन होता है, मसल में वीकनेस होती है। ये हम नॉर्मली हम सोचते हैं कि कोई आर्थराइटिक कंडीशन हो सकती है, बट ऐसा नहीं है, वो थायराइड के डिसफंक्शन के कारण भी हो सकती है। एक्चुअली होता क्या है कि जब थायराइड का डिसफंक्शन होता है तो जो हमारी मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है वो डिस्टर्ब हो जाती है। तो क्या होता है कि जो हमारे टिश्यूज़ हैं, चाहे वो मसल्स में हो, तो वो क्या होता है उनका ब्रेकडाउन अच्छी तरह से नहीं होता है, तो उसकी वजह से जो हमारे जो मसल्स हैं उसमें वीकनेस आती है, पेन होता है, जॉइंट में पेन होता है, क्योंकि उसके आसपास जो लिगामेंट्स वगैरह हैं उनमें भी वो इफ़ेक्ट करती है। तो ये थायराइड के डिसफंक्शन के कारण होता है। फिर उसी तरह से आप जो हाइपोथायरॉयडिज्म का पेशेंट होता है जिसमें अंडर एक्टिव थायराइड हार्मोन होता है, उसमें ज़रूरी नहीं है बट होता है कि कॉन्स्टिपेशन आपको देखने को मिलता है कि मरीज बोलता है कि उसको कब्ज की शिकायत रहती है, उसका डाइजेशन ठीक से नहीं रहता है। उसी तरह से हाइपर में क्या होता है कि बाउल मूवमेंट्स बढ़ जाते हैं, तो उसको बार बार शौच जाने की दिक्कत होती है। उसी तरह से लेडीज़ में अगर थायराइड का डिसफंक्शन हो, चाहे वो हाइपर एक्टिव थायराइड हो चाहे हाइपो एक्टिव थायराइड हो, उसमें प्रेगनेंसी में भी और पीरियड्स में भी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। प्रेगनेंसी में भी कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, या तो क्या होगा कि अर्ली मिसकैरेज हो जाएगा, या फिर बच्चा जो है प्रीमैच्योर होगा, या फिर अगर हो भी गया तो लो बर्थ वेट होगा। तो अनट्रीटेड केस में जो है प्रेगनेंसी में भी थायराइड में अगर डिसफंक्शन है तो देखने को मिलते हैं। उसी तरह से पीरियड्स में भी कभी आ, हल्का फ्लो रहता है, कभी ज़्यादा फ्लो होगा, या तो फ्लो नहीं होगा या इरेगुलर होगा, तो ये डिसफंक्शन पीरियड्स में भी देखने को मिलते हैं। तो ये कुछ ऐसे साइन और symptoms हैं जो हमारी बॉडी में thyroidgland के डिसफंक्शन के कारण होती है, जिसे हमें जानना बहुत ज़रूरी है। और ये हमें होता भी है, मतलब नॉर्मली होता है। अगर आपको इनमें से कुछ symptoms और साइंस दिख रहे हैं, आप ज़रूर इसकी जांच कराइए, जिससे कि समय रहते हम इसको कंट्रोल में ला सकें। आप हमसे फेसबुक, लिंक्डइन और इंस्टाग्राम से भी जुड़ सकते हैं। आपकी कोई क्वेरीज़ हैं, कमेंट्स हैं तो हमें हमारे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिख के भेजिए। हम आपके उत्तम स्वास्थ्य की कामना करते हैं। आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। नमस्कार।